यहाँ पे हम बच्चों करेंगे Act 2 Scene 1 के आगे के mcq क्वेश्चन। इससे पहले के हमने mcq क्वेश्चन 1 से लेकर 23 तक के कर लिए, तो आप जाके वीडियो की प्लेलिस्ट में या चैनल की प्लेलिस्ट में भी जाके इसको देख सकते हैं। तो या अदरवाइज एम टू अगर आप सर्च करना चाहें तो Act 2 Scene 1 MCQ by Jain tutor search करेंगे तो आपके ऊपर ऊपर ही आपको ये मिल जाएंगे। तो चलिए आगे के क्वेश्चंस करते हैं। और ये क्वेश्चंस कराने का मकसद है कि मैं आपको चैप्टर की जो समरी है वो लाइन बाय लाइन समझाता हुआ चलूंगा, ताकि आप mcq क्वेश्चन के साथ साथ इसके क्वेश्चंस को भी कर पाए और स्टोरी को भी समझ पाए। तो चलिए ये आपका क्वेश्चन है 24 क्वेश्चंस, और 24 क्वेश्चन में बच्चों यहाँ पे क्या है कि आपसे यहाँ पे कहा जा रहा है whet me against Caesar means. तो यहाँ पे ए ऑप्शन आ रहा है sharpen me my animosity against Caesar, incite me against Caesar और both are correct, none of them. पहले आप इसका आंसर खुद बताएंगे और मैं आपके लिए टाइम लगा देता हूँ, आप टाइम के अकॉर्डिंग इसका आंसर बताइए, उसके बाद मैं इस क्वेश्चन को समझाता हूँ इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। तो चलिए टाइम खत्म हो गया। पहले तो मैं इसका आपको आंसर बता दूं, इसका करेक्ट आंसर है both are correct. Sharpen my animosity against Caesar, इसका क्या मतलब होता है बच्चों यहाँ पे? इसका मतलब होता है यहाँ पे बच्चों क्या, ये एनिमोसिटी का मतलब होता है दुश्मनी, किसके प्रति? अगेंस्ट सीजर के प्रति। शार्पेन का मतलब तेज कर देना, यानी कि जो ब्रूटस है उसको भड़का दिया गया है सीजर के खिलाफ। तो यहाँ पे वेट का मतलब सीजर के खिलाफ उसकी दुश्मनी को उत्तेजित कर दिया गया है। तो यहाँ पे दोनों ही सही है। शार्पेन का मतलब होता है तेज कर देना, एनिमोसिटी मतलब दुश्मनी को, किसके अगेंस्ट? सीजर। और इनसाइट का मतलब भी वही होता है, उत्तेजित कर देना, उस मतलब ब्रूटस को सीजर के अगेंस्ट मतलब उत्तेजित कर दिया है, इट मीन्स उसके अपोजिट कर दिया गया है। तो यहाँ पे इस बात का ये सेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे, between the acting of dreadful thing here dreadful mean murder of Caesar, murder of Brutus, murder of Lucius और नन ऑफ दीज. तो चलिए पहले आप इसको अनुमान लगाइए, या आपने पढ़ रखा है तो आप इसको परफेक्टली आंसर भी दे सकते हैं। तो इसका जो आंसर है वो क्या है आपका, मर्डर ऑफ सीजर। तो देखिए between the acting of dreadful thing, between the acting of dreadful thing का मतलब क्या है यहाँ पर? ड्रेडफुल थिंग का मतलब यहाँ पे है कि जो ब्रूटस के अंदर ये चल रहा है कि वो सीजर के खिलाफ, सीजर पहले उसका बहुत अच्छा मित्र था, बहुत अच्छा वो था, लेकिन अब उसको भड़का दिया गया है। तो उसके साथ क्या हो रहा है, कुछ मतलब अजीब सा मतलब उसको ड्रेडफुल कर दिया गया कि अब ये उसको लोगों ने ये कह दिया कि सीजर को हमें अपने लिए नेता नहीं चुनना चाहिए, अदरवाइज वो हमारे लिए हार्मफुल होगा, तो उसको हमें किसी तरह से अपने रास्ते से हटाना पड़ेगा, इट मीन उसका मर्डर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ड्रेडफुल थिंग का मतलब है सीजर के मर्डर से कि अब हमें कोई ना कोई ऐसी चाल चलनी पड़ेगी जिससे सीजर की डेथ हो जाए। तो ये इसलिए यहाँ पे ड्रेडफुल थिंग किसके लिए बताया गया, मर्डर ऑफ सीजर के लिए।
What is the mean of interim? Interim का मतलब होता है यहाँ पे सर्टेन, फिक्स्ड, इंटरवल और नन ऑफ देम। तो आप इसका पता लगाइए कौन सा आंसर करेक्ट हो सकता है यहाँ पर। तो इसका करेक्ट आंसर है इंटरवल। इंटेरिम का मतलब होता है इंटरवल। फैंटास्टमा और hideous dream means nightmares, unreal vision, horrible dream, all of these. तो इसका कौन सा आंसर है बच्चों? इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑल ऑफ these. फैंटास्टा का मतलब होता है हॉरिबल ड्रीम, मतलब उसको बुरे बुरे ख्याल आ रहे हैं। तो ये सब सेम मीनिंग है, अनरियल विजन, नाइटमेयर और हॉरिबल ड्रीम, ये सब किससे रिलेटेड है? आपके फैंटास्टा वर्ड से रिलेटेड है। The genius and mortal instrument are then in counselling, it is related to Cassius, Caesar, Brutus, none of them. तो इसका आंसर है यहाँ पे ब्रूटस। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे इस लाइन का मतलब बताता हूँ, यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे। The genius and the mortal instrument are then in counselling, ये आपके यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा आपको जब आप इसकी रीडिंग कर रहे होगे Act 2 Scene 1 की। तो यहाँ पे ब्रूटस के अंदर क्या चल रहा है, ब्रूटस के अंदर एक तो जो उसके अपोजिशन यानी कि कॉन्स्पिरेटर है सीजर के, कॉन्स्पिरेटर का मतलब जो उसके मतलब षड्यंत्र रच रहे हैं कि किसी तरह से सीजर का मर्डर हो जाए, करवा दिया जाए, किसके खिलाफ, किससे, ब्रूटस को अपने गैंग में शामिल करने के लिए। तो ब्रूटस के अंदर एक तो ये चल रहा है कि उसको सीजर के मर्डर के खिलाफ भड़काया जा रहा है, दूसरा मोर्टल इंस्ट्रूमेंट मतलब उसकी जो नैतिकता है वो भी चल रही है, यानी कि उसका दिमाग और दिल दो अलग-अलग डायरेक्शन में मूव कर रहा है और वो दिल दिमाग की बात को नहीं समझ रहा, दिमाग दिल की बात को नहीं समझ रहा, तो उनके बीच में एक इंटरनल फाइट चल रही है। अब देखिए बच्चों, मैं आपको इसको एक एग्जाम्पल से बताता हूँ कि किसी बाहर वाले व्यक्ति से लड़ना बहुत आसान होता है, लेकिन अगर वो फाइट हमारे घर में हो तो वो लड़ना हमारे लिए बहुत टफ होता है। तो यहाँ पे घर का मतलब है ब्रूटस के माइंड और मतलब ब्रेन और हार्ट दोनों में एक प्रकार का एक मत नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट मत है कि दिल कह रहा है कि नहीं ब्रूटस वो सीजर बहुत अच्छा आदमी है, और माइंड कह रहा है कि उसको खिलाफ भड़काने के खिलाफ कि हमारे लिए वो अच्छा नहीं है। तो ये दोनों ही बातें उसके लिए काउंसलिंग कर रही है, उसको परेशान कर रही है। तो ये बात किससे रिलेटेड थी, हमारी ब्रूटस के अंदर ये बात चल रही थी। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी इज करेक्ट है।
Man's nature is disturbed just as a king, kingdom is paralyzed by civil war. It is related to calm, B option peace, obedience C और डी इंसरेक्शन। इंसरेक्शन। तो यहाँ पे कौन सा आंसर है करेक्ट? तो ऑप्शन है यहाँ पे डी। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मैन है, मैन्स नेचर इज डिस्टर्ब, मैन का नेचर क्या होता है तब, मतलब आदमी तब परेशान होता है जै, तब जैसे कि कोई राजा पैरालाइज हो गया हो। किसके द्वारा? By civil war. Civil war बोलते हैं कि उस, देखिए किसी राजा का ये होता है कि अगर किसी बाहर वाले किंगडम से लड़ाई लड़नी है तो वो आराम से लड़ सकता है, लेकिन उसकी प्रजा में ही आपस में लड़ाई हो जाए तो उसके लिए बहुत परेशान हो जाना नेचुरली बात होती है, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। तो कोई बाहर से तो लड़ सकता है लेकिन अपने अंदर वालों से नहीं लड़ सकता। तो एक तरह से वो क्या बन जाता है, उसकी कंडीशन हो जाती है पैरालाइज की तरह। पैरालाइज का मतलब ना वो घर का रहता ना वो घाट का रहता। तो उस चीज़ को हम एक वर्ड में क्या बोलते हैं, इंसरेक्शन कहते हैं, कि अपने आप से खुद से फाइट करना। और जब खुद से फाइट होती है तो हम अपने आप में डिस्टर्ब हो जाते हैं। यही सिचुएशन यहाँ पे ब्रूटस की हो रही है। ब्रूटस एक प्रकार से सीजर का मित्र भी है, लेकिन ब्रूटस का अंदर ये चीज़ भर दी गई है कि सीजर जो है आने वाले समय में वो लोगों के लिए अच्छा नहीं है, तो उसके लिए मर्डर के लिए जो प्लानिंग चल रही है तो उस कॉन्स्पिरेसी में उसको शामिल भी करने के लिए मतलब उसको तैयार कर लिया गया। तो उसके बीच में खुद में फाइट चल रही है कि सीजर अच्छा है या नहीं, तो इसलिए इस पर इससे वो डिस्टर्ब क्या हो रहा है, डिस्टर्ब हो रहा है। तो यही यहाँ पे इंसरेक्शन का मतलब आपको बताया जा रहा है। फैक्शन मीन्स, फैक्शन का मतलब होता है group of conspirator, group of friend, group of unknown या फिर नन ऑफ देम। तो आंसर आपकी स्क्रीन पे चल रहा है और आप टाइम के अकॉर्डिंग बता सकते हैं कि कौन सा आंसर इसका करेक्ट होगा। तो करेक्ट आंसर है ग्रुप ऑफ कॉन्स्पिरेटर। तो यहाँ पे बच्चों फ्रैक्शन का, फैक्शन का मतलब होता है ग्रुप, फ्रैक्शन का मतलब होता है ग्रुप। लेकिन यहाँ पे कौन से ग्रुप की बात की जा रही है, देखिए आपने पढ़ रखा है। तो यहाँ पे कॉन्स्पिरेटर जो होते हैं वो रात के समय कहाँ पे आ जाते हैं, ब्रूटस के पास आते हैं। तो वो फ्रैक्शन का मतलब बताया गया किसका ग्रुप को, ग्रुप ऑफ कॉन्स्पिरेटर। कॉन्स्पिरेटर किसे बोलते हैं, हिंदी में उसको कहते हैं षड्यंत्रकारी, किसी के खिलाफ कोई, ए, किसी के खिलाफ कोई चाल चलना। तो यहाँ पे ये जितने भी खिलाफ लोग हैं किसके, सीजर के, तो उसका ग्रुप जो है वो एंटर कर रहा होता है रात के समय। तो यहाँ पे फैक्शन किसके लिए कहा गया है, ग्रुप ऑफ कॉन्स्पिरेटर के लिए। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, when evil are most free O then by day where wild thou find a cavern dark enough, it is related to group of friend, group of unknown, group of conspirator और डी यहाँ पे है नन ऑफ देम। तो आप इसका आंसर बताएंगे बच्चों, क्या आंसर हो सकता है, ये लाइन आपकी लिखी हुई है।
तो देखिए इसका जो आंसर है वो है ग्रुप ऑफ कॉन्स्पिरेटर। कैसे? यहाँ पे क्या है बच्चों की ब्रूटस को नींद नहीं आ रही होती है। ब्रूटस बार बार अपने आप से परेशान था कैसे सीजर को लेके कि सीजर की हत्या कैसे क्यों करनी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस बात को लेके वो दुखी भी था। तो वहां पे उस समय क्या होते हैं, कॉन्स्पिरेटर क्या होते हैं उसके रूम में आ जाते हैं रात के ही समय। तो वो उन रूम में जब आते हैं तो अपने चेहरे पे वो मास्क लगाए हुए हैं। तो वो सोचता है, ब्रूटस कहता है कि ये तो कॉन्स्पिरेटर है, और जब ये रात के समय में मास्क लगाए हुए है, चोर क्या होता है, चोर जो रात के समय क्या होता है, चोर या कह ले ईवल कह ले, जो बुराई होती है वो रात के समय अपने चेहरे से नकाब उतार लेते हैं, क्योंकि रात के समय तो कोई उनको देख नहीं पाता। लेकिन अगर उन्होंने रात को भी अपने चेहरे पे नकाब लगा रखा है तो उस समय दिन में क्या होगा, अगर रात को, अगर वो रात को क्या नहीं कर पाए, अपने चेहरे को रात को ही छुपा रहे हैं, जब वो रात को ही फ्री नहीं है अपने आप को छुपाने के लिए, तो दिन में कौन सी ऐसी जगह मिलेगी, कौन सी ऐसी डार्क गुफा मिलेगी जहां वो अपने आप को छुपा पाए। तो ये बात किसके लिए वो सोच रहा था, उन कॉन्स्पिरेटर के लिए जो अपने चेहरे पे नकाब या मास्क लगा के आए हुए हैं। तो ये बात कही थी किसने, ब्रूटस ने। तो ये किसके लिए कह रहा था यहाँ पे, ग्रुप ऑफ कॉन्स्पिरेटर के लिए। तो यहाँ पे इसका तो मतलब बच्चों सभी लोग जानते हैं, मॉन्स्टर्स का मतलब क्या होता है, राक्षस होता है। और राक्षस में ये सब सारे वर्ड यहाँ पे क्या हो जाएंगे, सारे अप्लाई होंगे। हॉरिबल का मतलब भी ईवल और ड्रेडफुल, सबका मतलब एक ही चीज से है, वो है मॉन्स्टर, monstrous. Visage means appearance, face, both of them. तो विशेष का मतलब यहाँ पे किससे है बच्चे, यहाँ पे बच्चों किससे है, बोथ ऑफ देम। विशेष का मतलब चेहरे का, चेहरे पे का अपीयरेंस या फेस भी कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, to mask thy monstrous visage seek none conspiracy who say this. तो ये बात कौन कहता है, कैसियस, ब्रूटस, कास्का या नन ऑफ देम। तो ये बात कौन कहता है, ब्रूटस। यहाँ पे क्या है कि जो कॉन्स्पिरेटर लोग उसके रूम में आए हुए हैं वो अपने चेहरे पे क्या लगाए हुए हैं, मास्क लगाए हुए हैं। वो भी मास्क उस समय लगाए हैं जब रात का समय है। तो वो कहता है कि अपने चेहरे पे नकाब लगाना, यानी कि कहने का मतलब है कोई व्यक्ति अगर बुरा होता है तो बुराई भी अपने अंदर रखनी चाहिए, अपने अंदर रखनी चाहिए ताकि वो बुराई किसी को दिखाई ना पड़े। जो कॉन्स्पिरेसी होती है, कॉन्स्पिरेसी का मतलब जो किसी के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे होते हैं तो उनके अपने चेहरों को वो चीज़ दिखाना नहीं चाहिए। तो उन लोगों ने जो फेस पे मास्क लगा रखे हैं वो ये कहना चाहता है कि यहाँ पे मास्क को ना लगाए, नॉर्मल तरीके से व्यवहार करे तो किसी को समझ में नहीं आएगा कि इनके अंदर क्या चल रहा है। तो ये बात कौन सोच रहा था, ब्रूटस अपने मन में ही सोच रहा था। तो इस ये बात किसने कही थी, ब्रूटस ने। Hide it in smiles and affability who say this for whom.
Cassius for Brutus, Brutus for Casca, conspirator for Brutus या फिर ब्रूटस फॉर कॉन्स्पिरेटर। तो ये बात यहाँ पे, ये लाइन किसने किसके लिए कही थी? तो ये लाइन किसने कही थी बच्चों? यहाँ पे आपका आंसर जो है ब्रूटस ने कही थी कॉन्स्पिरेटर से। तो उन्होंने कहा था कि उनको अपने चेहरे पे मास्क की जगह क्या लगा लेनी चाहिए, स्माइलिंग, स्माइल करना चाहिए, स्माइल और अफेबिलिटी का सामने चेहरा रखना चाहिए ताकि अंदर से चाहे कुछ भी हो लेकिन चेहरे पे हमेशा मुस्कान होनी चाहिए ताकि सामने वाला समझ ना पाए कि ये हमारा दुश्मन है या हमारा फ्रेंड है। तो ये बात ब्रूटस ने कॉन्स्पिरेटर के लिए कही। How many conspirator enter, Brutus के रूम में कितने लोग, कौन, कितने कॉन्स्पिरेटर एंटर करते हैं? तो आप जरा इसको पढ़ेंगे तो आपने समझ रखा होगा कितने लोग आए थे। तो उनकी संख्या कितनी थी बच्चों? तो उनकी संख्या थी सिक्स। सिक्स कॉन्स्पिरेटर उसके रूम में आए थे। कौन कौन आए थे? तो उसके लिए मैं आपको अगला क्वेश्चन दे देता हूँ। सिक्स कॉन्स्पिरेटर एंटर करे थे, कौन कौन से एंटर करे थे? कैसियस आया था, कास्का आया था, डेसी, डेसिस आया था, सिना आया था, मेटेलस सिम्बर आया था, और सिक्स कौन सा आया था वो आपसे पूछ रहा है। पांच तो मैंने आपको बता दिए, अब छठा आपको ढूंढना है कि छठा कॉन्स्पिरेटर ब्रूटस के रूम में कौन एंटर करता है, तो वो छठा कौन सा हो सकता है? तो आप जरा इसको बुक लेके बैठेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे छठा व्यक्ति कौन सा होता है? ट्रीबोनियस होता है। तो ट्रीबोनियस छठा, पांच तो ये लिखे हुए कॉन्स्पिरेटर और छठा कौन आता है उसमें? Trebonius. Who are Decius Brutus and Marcus Brutus. देखिए दो यहाँ पे दो यहाँ पे मतलब वो है कलाकार है या कह सकते हो दो इसमें यहाँ पे रोल है किसका, ब्रूटस, डेसियस ब्रूटस और मार्कस ब्रूटस का। तो ये दोनों कौन कौन लोग हैं? तो आपके पास ऑप्शन है कि डेसियस ब्रूटस को कॉन्स्पिरेटर बताया गया और मार्कस ब्रूटस को फ्रेंड ऑफ सीजर कहा गया, या फिर बी ऑप्शन में डेसियस ब्रूटस को फ्रेंड कहा गया या मार्कस ब्रूटस को कॉन्स्पिरेटर, और सी में बोथ आर करेक्ट या डी में नन ऑफ देम। तो पहले तो देखिए आप ही खुद इस आंसर का सही आंसर ढूंढिए कि कौन सा आंसर इसमें करेक्ट है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर करेक्ट है बच्चों? यहाँ पे है आंसर इसका ए। देखिए अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं, केवल आपके जहाँ पे केवल ब्रूटस लिखा होगा, केवल ओनली ब्रूटस, तो आप ये समझ जाना वो ब्रूटस किसके लिए कहा जा रहा है, मार्कस ब्रूटस के लिए। और जब ब्रूटस के संग डेसियस लिखा जाएगा तो यहाँ पे ये तो हम समझ जाएंगे डेसियस ब्रूटस के लिए, ओनली ब्रूटस वर्ड आएगा मार्कस ब्रूटस के लिए। अब देखिए डेसियस ब्रूटस तो वो क्या है, कॉन्स्पिरेटर है। कॉन्स्पिरेटर का मतलब जो सीजर के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है, वो तो डेसियस ब्रूटस है। और मार्कस ब्रूटस जो कि सीजर का क्या फ्रेंड है, लेकिन अब उन कॉन्स्पिरेटर ने उसके दिमाग में भी सीजर के खिलाफ भर दिया है कि सीजर अच्छा आदमी नहीं है, तो ये वो मार्कस ब्रूटस है। तो मार्कस ब्रूटस एक सीजर का फ्रेंड कह सकते हैं हम, और डेसियस ब्रूटस वो है जो कि कॉन्स्पिरेटर में शामिल है, उस सीजर के मर्डर के खिलाफ जो भी प्लानिंग चल रही है उसमें ये प्रेजेंट है। तो डेसियस ब्रूटस तो कॉन्स्पिरेटर है और मार्कस ब्रूटस कौन है, फ्रेंड ऑफ सीजर। मैं एक बात फिर से बता देता हूँ, अगर आपका कहीं पर भी ब्रूटस लिखा है ओनली, तो आप बच्चों ब्रूटस का मतलब किससे मानेंगे, ओनली मार्कस, मार्कस ब्रूटस से। और जहां डेसियस ब्रूटस की बात होगी तो वहां आपको लिख के देगा पूरा पूरा डेसियस ब्रूटस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, as I point my sword the sun arise, who say this. मतलब जहां से मैं तलवार की तरफ तलवार की नोक रखूंगा वहीं से सूरज उग जाएगा। ये बात किसने कही थी, सीजर ने, कैसियस ने, ब्रूटस ने, या फिर ये बात कही थी कास्का ने। आपको इसका आंसर फाइंड करना है कि ये बात किसने कही थी कि जहां तलवार की नोक होती है वहीं से सूरज निकल आता है। तो ये बात कही थी कास्का ने। Give me your hands all over one by one, who say this. मुझे एक एक करके अपना सारा अपने सबसे मिलाओ वन बाय वन, यानी कि जो उसके रूम में छह कॉन्स्पिरेटर आए थे। तो पहले तो मैं चाहूंगा कि आप ही इसका आंसर ढूंढिए, फिर मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इसका आंसर है ब्रूटस। ब्रूटस ने कहा था कि मुझे एक एक करके सबसे मिलाओ कि कौन कौन ये लोग हैं जो छह कॉन्स्पिरेटर आए थे उसके रूम में, तो उन्हीं के लिए कहा जा रहा है कि give me your hands all over one by one, एक एक करके अपना परिचित आप मुझे दीजिए। तो ये बात कही थी ब्रूटस ने। तो बच्चों यहाँ पे अभी मैंने क्वेश्चन थोड़े से आगे के भी जो है फोर्टी तक हो गए, लेकिन अब मैं आगे के क्वेश्चन भी आपको कराने वाला हूँ। और आप चाहते हैं कि इसी तरह के क्वेश्चन आपको मिलते रहे तो बस आपको करना कुछ नहीं है। मैं नहीं कहता आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर ये वास्तव में क्वेश्चन आपके बहुत काम आ सकते हैं चैप्टर को समझने में और साथ में एमसीक्यू क्वेश्चन को करने में, तो मैं ये कहूँगा कि इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी नोटिफिकेशन मैं डालूंगा तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा और बेल आइकन को भी आप ऑन करके रख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.